Srinagar के पास Nauhatta में आतंकियों के ग्रेनेड हमले में एक पुलिसकर्मी शहीद हो गया, जबकि चौदह जवान घायल हो गए। यह हमला C R P F की टीम पर किया गया था। Nauhatta के गंजबख्श पार्क के पास शाम सात बजे हुए इस हमले से पहले कुछ लड़कों ने पुलिस चौकी पर पथराव किया और फिर आतंकियों ने सी आर पी एफ की टीम पर ग्रेनेड फेंका। इस हमले में एक पुलिसकर्मी शहीद हो गया। पी एम नरेंद्र मोदी ने कल जम्मू कश्मीर के उधमपुर में रैली के दौरान कहा कि एक तरफ कुछ भटके हुए नौजवान पत्थर मारने में लगे हैं तो दूसरी तरफ इसी कश्मीर के जवान पत्थर काट कर कश्मीर की किस्मत बदल रहे हैं।
एक तरफ कुछ भटके हुए नौजवान पत्थर मारने में लगे हैं, दूसरी तरफ उसी कश्मीर के नौजवान पत्थर काट करके कश्मीर का भाग्य बनाने में लगे हैं।
पी एम की रैली जम्मू कश्मीर के चेनानी में देश की सबसे लंबी सुरंग के उद्घाटन के बाद थी। ये सुरंग हर मौसम में कश्मीर घाटी को जम्मू से जोड़े रखेगी और इकतीस किलोमीटर की दूरी कम करेगी। जम्मू कश्मीर की बारामूला सब जेल में चौदह मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं। आशंका है कि इनका इस्तेमाल अलगाववादी नेटवर्क और क्रॉस बॉर्डर बातचीत के लिए हो रहा था। खबर है कि कैदी व्हाट्सएप के जरिए अलगाववादियों और पाकिस्तान में आतंकियों के संपर्क में थे। बारामूला के इसी जेल में अलगाववादी नेता मसर्रत आलम भी बंद है। कुछ दिन पहले गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने भी कहा था कि पाकिस्तान सोशल मीडिया के जरिए कश्मीर में हिंसा फैला रहा है। कल राजनाथ सिंह ने कहा कि मुसलमान ये समझ रहे हैं कि आतंकवाद इस्लाम को बदनाम करने की साजिश है। कोलकाता की एकेडमी ऑफ फाइन आर्ट्स में छात्रों का एक नया वीडियो सामने आया है, जिसमें वो आज़ादी के नारे लगा रहे हैं। इस वीडियो में दिख रहा है कि छात्र कश्मीर और मणिपुर के साथ नागालैंड की आज़ादी की मांग कर रहे हैं। वीडियो यूनिवर्सिटी कैंपस का है, जिसमें फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट के बाहर लाल शर्ट पहने एक छात्र दूसरे छात्र छात्राओं के घेरे के बीच में घूम घूम कर आज़ादी के नारे लगा रहा है। छात्रों का ये प्रदर्शन एक संस्था campaign against atrocities on minorities in Bangladesh के अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार के खिलाफ था। ये छात्र किस संस्थान के हैं, इसकी पुष्टि नहीं हुई है। यू पी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के मंत्रिमंडल की कल पहली बैठक होगी। ये बैठक शाम पांच बजे होगी। ये बैठक इसलिए भी खास है क्योंकि बी जे पी ने चुनाव से पहले वादा किया था कि पहली कैबिनेट की बैठक में किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा। ई वी एम पर सवाल उठाए जाने पर केजरीवाल को चुनाव आयोग ने नसीहत दी है कि वो पंजाब में मिली हार का ठीकरा ई वी एम पर ना फोड़े। केजरीवाल ने पंजाब और गोवा में मिली हार के बाद ई वी एम में गड़बड़ी का आरोप लगाया था। चुनाव आयोग ने कहा है कि आम आदमी पार्टी को अपनी हार पर चिंतन करना चाहिए। स्वराज इंडिया पार्टी के नेता प्रशांत भूषण पर भगवान कृष्ण पर विवादित टिप्पणी के मामले में दिल्ली और लखनऊ में एफ आई आर दर्ज हुई है।
यूपी में एंटी रोमियो स्क्वाड को लेकर प्रशांत भूषण ने ट्वीट करके भगवान श्रीकृष्ण को ईव टीजर बताया था। इस केस में दिल्ली में बीजेपी नेता तेजिंदर बग्गा ने दिल्ली, जबकि कांग्रेस नेता जिशान हैदर ने लखनऊ में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। प्रशांत भूषण ने बाद में एक और ट्वीट किया कि हम कृष्ण की गोपियों से छेड़छाड़ के किस्से सुनकर बड़े हुए हैं और उनका मकसद किसी की भावनाओं को आहत करना नहीं था। मथुरा में साधुओं ने कहा कि प्रशांत भूषण वृंदावन आकर भगवान के दर्शन करें। वहीं गाजियाबाद में एक व्यक्ति ने प्रशांत भूषण को थप्पड़ मारने पर एक लाख रुपए का इनाम देने का ऐलान किया है। सब्सिडी वाली रसोई गैस साढ़े पांच रुपए महंगी हो गई है, जबकि बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर साढ़े चौदह रुपए सस्ता हो गया है। वहीं विमान में इस्तेमाल होने वाला ईंधन करीब पांच फीसदी सस्ता हो गया है। अब बिना सब्सिडी वाला एल पी जी सिलेंडर सात सौ तेईस रुपए का मिलेगा, जबकि सब्सिडी वाली रसोई गैस अब चार सौ चालीस रुपए पचास पैसे में मिलेगी। देश में भीषण गर्मी पड़ रही है। कई जगह तापमान चालीस डिग्री से ऊपर दर्ज किया जा रहा है और अगले एक हफ्ते इस गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। हैदराबाद, अहमदाबाद, कानपुर, जमशेदपुर और जोधपुर में पारा चालीस डिग्री पार कर चुका है। जयपुर, पुणे, बेंगलुरु में भी लोग बढ़ती गर्मी से परेशान हैं। वहीं उत्तराखंड जैसे पहाड़ी राज्यों में भी काफी गर्मी पड़ रही है।